दिल्ली के सर्व हरियाना ग्रामिद बैंक गोटाला मामले में यूनियनोंने सरकार से सीबियाई जाँच की मांग की है जिसको लेकर दिल्ली के प्रेस क्लब में प्रेस वारता की गई वहीं सर्व हरियाना ग्रामिड बैंक के चीफ कॉडिनेटर मुकेश कुमार जोसी ने बताया कि जब बैंक में घाटे थे तब सर्व हरियाना ग्रामिड बैंक प्रबंदन ने लगबख 485 करोड रुपे का आये कर क्यू भरा प्रबंदन के सामने ऐसी क्या मजबूरी थी कि लगबख 650 करोड रुपे के घाटे को चिपा कर बैलेंस शीट को लगातार मुनाफिका बनाया जा रहा था हम 2014 से लड़ाई लड रहे हैं पहले बैंक गुड़गाओं ग्रण बैंक और रहाना गरेंग दो बैंक थे अर्याना में गल्थ तरिक्के से इसको गुड़गाओं ग्रण बैंक बनाके पिन बी की मेनेजमेंट देदी जब से भौरता चार हो रहा है, ये मोदी जी कहरे है मैं बहुटा चार मुंगत भारत बनाऊंगा, एक चोटा सा बैंक और इसका एक चोटा सा चेर्मेन, एजीम, डीजेम लेवल का ये कहता है मम भारत को बर्षा बर्षाचार मुंगत नहीं बने देंगे ज़िजी कुछ भी क डिस्क्रमेंट डालने के बाद वो बैलेचिंट पब्लिस नहीं कि इनोंने ला गोर्विम्ट ओफ इंडिया को गल्थ तरीके से ओडिक्टर ही चेंज कर लिया बोर्ड से कर गए बोर्ड को भी और जो चेर्मेंट था उनको अरेस्ट किया जाने चाहिए था चेंडर निकरता है 15,000 करोड में बनना था बेस्वेंट के साथ बेस्वेंट खतम कर दिया बिल्डिंग छोटी कर दी अमाउंट 15 से 25 कर दिया यह मोर भी वाला हासा होने वाला है इसमें बिल्डिंग की एक साल में छतगीर की थी यह कहते है छत निकरी रिड़की की रिपोर्ट यह कहती है कि हमने ऐसा ऐसा रिपेर